Hello and welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं दिसंबर महीने के पहले हफ्ते के करंट अफेयर के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आप तक लेकर आऊँगा। यह वीडियो मैं थोड़ा सा देर तक ला रहा हूँ क्योंकि आप जानते हैं, आप में से बहुत लोग जो मुझे फेसबुक पर फॉलो कर रहे हैं वो जानते हैं मैं आउट ऑफ स्टेशन था किसी ज़रूरी काम से। तो ये पहले हफ्ते का वीडियो का पार्ट वन है। इस हफ्ते टोटल 170 क्वेश्चन मैंने कलेक्ट किए हैं जो फर्स्ट वीक के हैं। टोटल वैसे मैंने 300 के आसपास क्वेश्चन बनाए थे हमारी टीम ने, लेकिन उसमें से 170 क्वेश्चन मैंने शॉर्टलिस्ट किए थे और ये 170 में से इस वीडियो में लगभग 70 क्वेश्चन मैं आप तक लेकर आऊँगा। इसका एक दूसरा भाग भी आएगा, यानी पहले ही हफ्ते का दूसरा भाग आएगा अब से कुछ घंटों बाद। तो ये वीडियो हिंदी भाषा में मैं आप तक लेकर आऊँगा और आप मुझे फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैं क्विकली आपको पेन ड्राइव कोर्स के बारे में बता देता हूँ। केंद्रीय विद्यालय और CLAT की पेन ड्राइव इस वक्त सबसे ज़्यादा हॉट सेलिंग है। इसके अलावा SSC, सीजीएल और RAILWAYS 2017 के लिए पेन ड्राइव लॉन्च हो चुकी है। इसमें आपको वीकली अपडेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा। होटल मैनेजमेंट बीबीए एंट्रेंस की पेन ड्राइव भी आप अवेल कर सकते हैं। कोई भी पेन ड्राइव आपको लेनी हो तो ये नंबर आपको डायल करना होगा nine five eight double zero four eight double zero four. तो चलिए अब शुरू करते हैं। और क्वेश्चंस की जो क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा सुप्रीम है। अगर आप IBPS क्लर्क मेंस की तैयारी कर रहे हैं या फिर आने वाले UPSC 2017 की तैयारी कर रहे हैं तो ये MCQs आपको काफ़ी लाभप्रद होंगे। इसके अलावा CLAT, बीबीए, होटल मैनेजमेंट जो भी एग्जाम्स आने वाले हैं, जैसे सेंट्रल वेयर हाउसिंग का एग्जाम है या दूसरे जो एग्जाम हैं India post payment bank etcetera, उन सब में ये काफ़ी लाभप्रद होंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, वर्दा साइक्लोन ये कहाँ पर आया? और याद रखिए इस तरह के जो साइक्लोन हैं ये सब इंडियन ओशियन से निकलते हैं। इनमें से ये साइक्लोन हिंद महासागर, जिसे इंडियन ओशियन कहते हैं, वहां से ये निकलते हैं। जरूरी नहीं है कि सारे साइक्लोन यानी चक्रवात, भारत में इनको चक्रवात कहा जाता है, जरूरी नहीं कि सारे साइक्लोन इंडियन ओशन से ही निकलते हैं, कुछ बे ऑफ बंगाल में भी आते हैं। खासकर जो प्री मानसून शावर, जिन्हें मैंगो शावर भी कहा जाता है, वो साइक्लोनिक रेनफॉल होती है। इसके अलावा अरेबियन सी में भी इस तरह के चक्रवात देखे जाते हैं। तो जो भी क्वेश्चन बनते हैं मैं सारे कवर करूंगा इसमें। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं वर्दा साइक्लोन कहां पर आया। अगर एग्जाम में ये इस तरह के ऑप्शन हो तो आपको तमिलनाडु मार्क करना है। वैसे ये आ, हमारे ईस्टर्न कोस्ट यानी पूर्वी तट पर आया, तो अगर तमिलनाडु ऑप्शन में ना मिले तो फिर आप अंडमान निकोबार या फिर आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी, उड़ीसा का कुछ हिस्सा, ये सब मार्क कर सकते हैं। आपको देखना होगा ऑप्शन, बेस्ट ऑप्शन है तमिलनाडु, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो तबाही मचाई वो तमिलनाडु के तट पर मचाई। लेकिन उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी, ये सब एक्सेप्टेबल आंसर्स हैं। इवन अंडमान निकोबार, क्योंकि वो बंगाल की खाड़ी में है और ये ईस्टर्न कोस्ट पर आया था, तो ये सारे एक्सेप्टेबल आंसर हैं, लेकिन बेस्ट आंसर है तमिलनाडु। इसके अलावा मैं आपको कुछ और साइक्लोन बताता हूं जो भारत में पिछले तीन सालों के अंदर आए हैं। भारत के अंदर पिछले तीन सालों में पांच साइक्लोन आए हैं, तो ये हैं वो पांच।
इनका पूरा विश्लेषण दूंगा आपको। सबसे पहले बात करते हैं वर्धा, मैं आपको बता चुका हूं तमिलनाडु में आया मोस्टली। रोआनू की बात करते हैं। रोआनू कहां पर आया? रोआनू वैसे श्रीलंका में शुरू हुआ था और फिर ये बहुत बड़ा साइक्लोन बन गया। उसके बाद ये बांग्लादेश पहुंचा और भारत के अगेन पूर्वी तट पर आया, यानी कि एक्सेप्टेबल आंसर्स हैं आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु मोस्टली। तो आपको ऑप्शन में देखना है, अगर ऑप्शन में ये दोनों ही हैं तो फिर आपको तमिलनाडु मार्क करना है, क्योंकि जो आंध्र प्रदेश है ये तमिलनाडु के ऊपर है, तो पहले तमिलनाडु को हिट करेगा तो सबसे ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग प्रभाव होगा वो तमिलनाडु के अंदर देखा जाएगा। कयांत की बात करते हैं। कयांत उतना बड़ा नहीं रहा, उतना ज्यादा इससे बारिश नहीं हुई, लेकिन ये मेनली आया ओडिशा और आ, कुछ हिस्सा इसने हालांकि आंध्र प्रदेश का भी कवर किया और कुछ हिस्सा तमिलनाडु का भी किया, यानी अगेन ईस्टर्न कोस्ट पर आया। नाडा ने जो सबसे ज़्यादा तबाही मचाई, वैसे नाडा इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूज़ में चल रहा है, तो सबसे ज़्यादा तबाही इसने मचाई तमिलनाडु में। अगर ऑप्शन में तमिलनाडु ना हो तो केरला भी एक्सेप्टेबल है, क्योंकि ये बिल्कुल वर्टिकल इंडियन ओशियन से भारत की तरफ आया, तो तमिलनाडु और केरल दोनों में आया। नीलोफर और हुडहुड ये पुराने हैं। नीलोफर पुराना है, नीलोफर क्योंकि एग्जाम में आ सकता है, साइक्लोन्स की हम बात कर ही रहे हैं यहाँ पे। नीलोफर जो तूफान है ये पाकिस्तान के अंदर आया था और गुजरात में आया था, क्योंकि ये अरेबियन सी से था, यानी वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया, तो ये कोस्ट बदल गया। और हुडहुड ये उड़ीसा में इसने तबाही मचाई थी, उड़ीसा और कुछ हिस्सा आंध्रा का भी, तो हुडहुड भी हमारे ईस्टर्न कोस्ट पे था। तो आई होप अब ये छः के छः साइक्लोन्स में से कोई भी आए तो आप एग्जाम में उसे कर पाएंगे। कई बार एक सवाल पूछा जाता है कि साइक्लोन्स के जो नाम है वो कैसे रखे जाते हैं। तो सितंबर 2004 में एक मीटिंग हुई थी जिसमें जो एशिया महाद्वीप के सारे देश हैं वो मिले और उन्होंने नाम सजेस्ट किए और बहुत सारे नाम शॉर्टलिस्ट किए गए। एक बात याद रखिए, क्योंकि जो एशिया है वहां पर जो तूफान आते हैं वो तबाही मचाते हैं, इसीलिए इनका जो नाम है वो दोबारा नहीं रखा जाता, एक ही बार रखा जाता है। जैसे हुडहुड, अब ये नाम रिपीट नहीं होगा। हाँ, लेकिन जो यूरोपियन तूफान आते हैं, यूरोपियन साइक्लोन्स या जो अमेरिका में आते हैं, उनका नाम बार बार रिपीट हो सकता है, यानी अगले साल भी वो आएगा तो उसका नाम सेम हो सकता है, लेकिन एशिया के अंदर कहीं भी कोई साइक्लोन आता है तो वो नाम रिपीट नहीं होता है। तो ये जो इंटरनेशनल कमेटी है इसकी, वो डिसाइड करती है कि नाम क्या रखा जाएगा। International panel on tropical cyclone जिसे कहा जाता है, वो डिसाइड करती है। और इसमें कई सारे इनके क्राइटेरिया हैं, जैसे जो नाम होना चाहिए वो सांस्कृतिकली यानी कल्चरली किसी देश की संस्कृति को प्रभावित नहीं करना चाहिए, किसी को हर्ट नहीं करना चाहिए। तो जैसे वर्दा है, वर्दा का ये पाकिस्तान ने दिया था ये नाम वर्दा। वर्दा का मतलब होता है गुलाब का फूल। तो इस तरह के नाम रखे जाते हैं, कोई नाम का जो मतलब है वो बहुत ज़्यादा कोई नेगेटिव नहीं रखा जाता। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है वर्ल्ड एड्स डे, ये हर साल मनाया जाता है एक दिसंबर को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वर्ल्ड एड्स डे सबसे ज़्यादा रिपीट होने वाले डेज में से है एग्जाम में। याद रखिए, जब किसी पर्सन को एड्स होता है तो हम कहते हैं फाइनल स्टेजेस में एकदम।
और जब मान लीजिए एचआईवी वायरस, ये वो वायरस है जिससे एड्स होता है, अगर किसी पर्सन के अंदर एचआईवी वायरस चला जाए तो ये कई तरह से जा सकता है, वर्टिकल, वर्टिकली जा सकता है, वर्टिकल ट्रांसमिशन यानी कि जो इन्फेक्टेड मदर है उससे बच्चे में जा सकता है, सेक्सुअल ट्रांसमिशन से जा सकता है, या सिर्फ शेयरिंग ऑफ नीडल से जा सकता है। तो जब किसी आदमी के अंदर एचआईवी वायरस चला जाता है तो हम उसे एड्स नहीं कहते, उसे कहते हैं एचआईवी पॉजिटिव। और उसके बाद उसकी तबीयत कंटिन्यूसली ख़राब होती चली जाती है और बिल्कुल जब आदमी मरनासन हो जाता है, बिल्कुल जब लास्ट स्टेज में होता है, तब एड्स बोलते हैं, एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। तो इसमें जो हमारे टी हेल्पर सेल हैं वो बॉडी में ना के बराबर हो जाते हैं और हमारी इम्यूनिटी प्रभावित होती है, इसलिए एक छोटा सा जुकाम भी जानलेवा बन जाता है। तो वर्ल्ड एड्स डे हर साल एक दिसंबर को मनाया जाता है। ये अपने आप में क्वेश्चन है, MCQ क्वेश्चन है। इस बार इसका थीम क्या था? सवाल है इस बार इसका थीम क्या था? इसका थीम था hands up for HIV prevention, यानी कि हमें एचआईवी से निपटने के लिए अप, अप, हमें तत्पर रहना होगा, hands up for HIV prevention. Raj Bhavan, कौन से राज्य का राजभवन कैशलेस हो गया है? यह भारत का पहला राज्य बना जिसका राजभवन कैशलेस हो गया। राजभवन बोलते हैं जहां पर गवर्नर रहता है, उसे गवर्नर के निवास स्थान को राजभवन कहा जाता है हर राज्य के अंदर। और इस राज्य के राजभवन ने यह डिसाइड किया कि अब यहां पर कोई भी कैश में ट्रांजैक्शन नहीं होगी। ये डिसीजन लिया इस राज्य के गवर्नर देवव्रत साहब ने, और ये राज्य है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के जो गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत, उन्होंने ये डिसीजन लिया और ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है। याद रखिए जो डीमोनिटाइजेशन है, विमुद्रीकरण है, उससे रिलेटेड सवाल बहुत ज्यादा आएंगे और ना सिर्फ इसमें बल्कि इंटरव्यू में भी। तो जो बच्चे IBPS पीओ मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनकी मदद के लिए मैं कुछ तथ्य आपको बताता हूं जो रेडीमेड तथ्य हैं जो आपकी एग्जाम में हेल्प करेंगे। हिमाचल प्रदेश में जो मुख्यमंत्री हैं वो वीरभद्र सिंह हैं, कांग्रेस की सरकार है और बहुत कम ऐसे राज्य हैं जहां पर कांग्रेस की सरकार है, तो ये सवाल आ सकता है। खैर मैं आगे बढ़ता हूं, तो कुछ तथ्य आपको बताता हूं। देखिए भारत का अगर क्वेश्चन आए कि पहला गांव कौन सा है जो कैशलेस हो गया है, तो आंसर है अकोडारा। अगर आपको याद हो आईसीआईसीआई बैंक जो भारत का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है, इसने पिछले साल एक पॉलिसी चलाई थी कि ये भारत में बहुत सारे गांवों को डिजिटल विलेज बनाएगा और अकोडारा पहला ऐसा गांव है भारत का जो कैशलेस भी है और डिजिटल भी है। तो सवाल आए अगर पहला भारत का डिजिटल विलेज कौन सा है और भारत का पहला कैशलेस विलेज कौन सा है, तो आंसर है अकोडारा। और अकोडारा कहां पर है यह भी पूछेंगे। अकोडारा है साबरकंठ डिस्ट्रिक्ट में, साबरकंठ जिला, और साबरकंठ जिला है गुजरात में। अगर क्वेश्चन आए पहला गांव कौन सा है दक्षिण भारत का जो कैशलेस हो गया, तो यह है इब्राहिमपुर और जिला है सिद्दीपेट और यह पड़ता है तेलंगाना के अंदर, जहां पर तेलंगाना राष्ट्रीय समिति की सरकार है, चंद्रशेखर राव यहां के मुख्यमंत्री हैं। पार्टी का नाम है टीआरएस, तेलंगाना राष्ट्रीय समिति। तो पहला साउथ इंडिया का गांव कौन सा है जो कैशलेस हुआ? इब्राहिमपुर। पूरे इंडिया का अकोडारा। अब अगर पूछे महाराष्ट्र का पहला गांव कौन सा है जो कैशलेस हुआ, तो आंसर है धसई।
धसई, धसई कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है? ये पड़ता है थाने डिस्ट्रिक्ट में। थाने से लगभग 70 किलोमीटर दूर आप बोल सकते हैं, लेकिन डिस्ट्रिक्ट आता है थाने। थाने के अंदर है धसई। और अगर पूछे पुणे के अंदर पहला गांव कौन सा है जो कैशलेस हुआ, तो आंसर है पिंपरी बुद्रुक। पुणे जो बहुत इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र का, वहां पर पहला गांव जो कैशलेस हो गया वो है पिंपरी बुद्रुक। और महाराष्ट्र के की राजधानी तो मुंबई है ही, यहाँ की पे जो सरकार है वो गठबंधन सरकार है शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी की, और मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस। अगर आपसे पूछें कि झारखंड का पहला गांव कौन सा है जो कैशलेस हो गया, तो आंसर है नुआ ग्राम। नुआ ग्राम ये पड़ता है सिंहभूम में, ईस्ट सिंहभूम के अंदर पड़ता है नुआ ग्राम, झारखंड का पहला गांव जो कैशलेस हो गया। उत्तराखंड का पहला गांव, उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार है, हरीश रावत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, और उत्तराखंड का पहला गांव जो कैशलेस हो गया ये है लछमपुर। लछमपुर पड़ता है पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो ये सारे तथ्य बहुत इंपॉर्टेंट है आपके इंटरव्यू के लिए, आपके IBPS क्लर्क मेंस के लिए, इतना ही नहीं जो आने वाले जितने भी एग्जाम है। छत्तीसगढ़ का अगर पूछें पहला गांव जो कैशलेस हो गया, तो आंसर है पलनर। पलनर गांव ये दंतेवाड़ा में है, जहां पर आपको याद हो बहुत ज्यादा नक्सल अफेक्टेड एरिया है। एक बार बहुत सारे हमारे जो सीआरपीएफ के जवान हैं वो भी यहाँ मार दिए गए थे, बहुत ज्यादा नक्सल प्रभावित एरिया है दंतेवाड़ा। सो पलनर गांव कैशलेस, छत्तीसगढ़ का पहला गांव जो कैशलेस हो गया। अगर पूछें उत्तर प्रदेश का पहला गांव जो कैशलेस हो गया है, हालांकि ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है लेकिन इसे बनाया जा रहा है और यही होगा 99%, तो ये है भरतौल बरेली के अंदर। हालांकि कुछ न्यूज़पेपर्स इसको कंफर्म कर रहे हैं कि ये उत्तर प्रदेश का पहला गांव है जो कैशलेस हो गया है, बरेली में भरतौल। हरियाणा के अंदर फजलीपुर बदली, गुड़गांव के अंदर, गुरुग्राम जो उसका नया नाम है, गुरुग्राम के अंदर फजलीपुर बदली। लेकिन अभी दो दिन पहले लगभग यहाँ टीम गई थी चेक करने की क्या यहाँ पे इसको कैशलेस बनाने के जो प्रयास हैं वो पूरी तरह से हो गए हैं, तो अभी उनमें थोड़ा सा समय लगेगा। लेकिन अगर क्वेश्चन आए हरियाणा का पहला कैशलेस गांव, तो आंसर है फजलीपुर बदली। अगर पूछे जम्मू कश्मीर का पहला गांव जो कैशलेस हो गया है और ये ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है, तो ये है लनूरा, और लनूरा है श्रीनगर के अंदर। तो आई होप आपको ये सारे तथ्य हेल्प करेंगे। एक बात और, तीन गांव हैं पटना में जिन्हें कैशलेस बना दिया गया है, वो एक आने वाले क्वेश्चन में मैं कवर करूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप जानते हैं कि जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, कनाडा के अंदर जगह है एक मॉन्ट्रियल, तो जहां पर वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का हेडक्वार्टर भी है। खैर, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में एक मॉडिफिकेशन हुआ है और वो मॉडिफिकेशन ये है कि किगाली एग्रीमेंट हुआ है। किगाली एग्रीमेंट क्या है, हम इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, लेकिन थोड़ा सा इस क्वेश्चन के लिए आपको बता देता हूं। ये किगाली एग्रीमेंट ये साइन किया है कंट्रीज ने कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जो कि हमारे वातावरण को पॉल्यूट करते हैं, हमारे जलवायु परिवर्तन को बढ़ाते हैं और हमारे ओजोन ले, लेयर में होल करने में सक्षम हैं, इनको कंट्रीज धीरे धीरे खत्म करेंगी। इसे बोलते हैं अंग्रेजी में फेजिंग आउट। पहले फेजिंग डाउन करेंगे और फिर फेज आउट, यानी धीरे धीरे पहले उनके यूज़ को कम किया जाएगा और फिर उसके बाद उसको खत्म कर दिया जाएगा। तो भारत के लिए फ्रीज ईयर कौन सा रखा है? फ्रीज ईयर यानी फ्रीज ईयर मतलब होता है कि भारत इसको इस साल तक इसका जो आ, इसका जो यूज़ है वो पीक कर जाएगा और उसके बाद डिक्लाइन करना स्टार्ट कर देगा। तो इसके हिसाब से ये भारत के लिए फ्रीज ईयर रखा है 2028। और याद रखिए इससे पहले 2024 और 2025 में एक टेक्नोलॉजी रिव्यू होगा और अगर उसमें सारी कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो इसको बढ़ाया भी जा सकता है और 2030 तक भी किया जा सकता है। तो ये सारे तथ्य आपको याद रखने हैं। भारत इसको 2030 तक टाल सकता है प्रोवाइडेड वो सारी कंडीशंस को सेटिस्फाई करे। और एक बेसलाइन ईयर भी पूछ सकते हैं आपसे, हालांकि चांसेस कम है कि वो आएगा। तो भारत के लिए जो बेसलाइन ईयर है वो है 2024 से 2026। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से यूएन सिट्राल यानी कि United Nations Commission on International Trade Law, पूरी दुनिया में जो वाणिज्य के लिए कानून बनाती है संयुक्त राष्ट्र संघ की वो इकाई, उसके 50 साल गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन अभी कहां पर मनाए गए? It's a very important question. UN CITRAL is very very important और इसके 50 साल की सेलिब्रेशंस हुई न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली के अंदर। So that is why this question is important. और इसका जो उद्घाटन किया वो किया हमारे राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने। मैग्नस कार्लसन फिर से शतरंज के बेताज बादशाह तीसरी बार वर्ल्ड चैंपियन बने। पहली दो बार इन्होंने हराया था विश्वनाथन आनंद को, तीसरी बार अभी अभी किसे हराया है इन्होंने? हालांकि इन्होंने बहुत कड़ी टक्कर दी, जो टाई ब्रेक में हराया, यानी कि जो पहले बारह मैचेस हुए थे वो ड्रॉ हो गए सारे, उनमें कुछ कार्लसन एक जीता और एक सर्जे कार्याकिन जीते, लेकिन finally Sergey Karjakin tie break में मैग्नस कार्लसन से हार गए। तो इसमें कई क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला, मैग्नस कार्लसन ने किसे हराया? तो आंसर है Sergey Karjakin. Sergey Karjakin Sergey Karjakin सबसे यंग ग्रैंड मास्टर बने थे और सर्जे कार्याकिन रशियन है, वैसे यूक्रेन में पैदा हुए थे, और मैग्नस कार्लसन है नॉर्वे के। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नॉर्वे जो कि स्कैंडिनेवियन कंट्री है, इसकी राजधानी है Oslo. United Nations Educational Scientific and Cultural Organization यानी कि यूनेस्को, यूनेस्को ने इनमें से क्या चीज है जो बेल्जियम की बियर के अलावा अपने इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट के अंदर शुमार की है? यानी कि जो कल्चरल हेरिटेज होता है हमारी सांस्कृतिक धरोहर, और इनटेंजिबल का मतलब होता है वो चीज जिसे आप छू नहीं सकते, जो एक वस्तु के रूप में आपके सामने नहीं होती। तो इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज के रूप में कौन सी चीज इन्होंने शुमार की है अपनी लिस्ट के अंदर? ये है जो डांस है क्यूबा का, और इस डांस को बोलते हैं राम्बा। ब्राजील के डांस को बोलते हैं सांबा और क्यूबा के डांस को बोलते हैं राम्बा। एक बात और याद रखिए, राम्बा ये इन्होंने इसलिए शुमार किया क्योंकि क्यूबा के जो रेवोल्यूशनरी लीडर हैं फिडेल कास्ट्रो, उनका देहांत हो गया, तो उन्हें एक तरह से श्रद्धांजलि दी गई इस स्टेप को करके। राम्बा ऐड किया यूनेस्को ने अपनी लिस्ट में, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, जिसका हेडक्वार्टर है पेरिस में, जो कि फ्रांस की राजधानी है।
भारतीय कैबिनेट, हमारी जो सरकार है, केंद्रीय सरकार, उसने वो कितना पैसा देगी? लगभग छत्तीस हजार से ज़्यादा ऐसी फैमिलीज जो डिस्प्लेस हो गई थी Pakistan occupied areas of Jammu and Kashmir में, जिसे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर भी कहा जाता है। याद रखिए, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की जो राजधानी है वो है मुजफ्फराबाद, वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत बदनाम ये एरिया है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की तरफ से एट्रोसिटी होते हैं, मानवाधिकारों का हनन होता है, ह्यूमन राइट वायलेशन होते हैं। तो इसमें कितनी मदद की जाएगी, कितने रुपए लगाकर मदद की जाएगी उन लोगों की जो प्रभावित हैं, ये पैसा होगा दो हज़ार करोड़, दो हज़ार करोड़, और हर फैमिली को फायदा होगा 5.5 लाख का, यानी साढ़े पाँच लाख रुपए हर फैमिली को दिए जाएंगे, जिससे वो मुख्य धारा में जुड़ सकें। भारत का जीडीपी ग्रोथ कितना हुआ जुलाई से सितंबर, सेकेंड क्वार्टर। सेकेंड क्वार्टर का मतलब होता है सेकेंड फिस्कल। देखिए, भारत में जो फाइनेंशियल ईयर है वो शुरू होता है एक अप्रैल से, तो एक अप्रैल 2016 से स्टार्ट हो गया इस साल का फाइनेंशियल ईयर। ये कब तक चलेगा? एक अप्रैल 2016 से 31 मार्च 2017। इसको बोलते हैं फाइनेंशियल ईयर या फिस्कल बोल सकते हैं। तो इसका जो दूसरा क्वार्टर था, यानी पहला क्वार्टर था मार्च, जो अप्रैल मई और जून, और दूसरा था जुलाई, अगस्त और सितंबर। तो जुलाई, अगस्त और सितंबर में भारत की जीडीपी ग्रोथ कितनी हुई? जीडीपी ग्रोथ की बात कर रहा हूं, क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए। जीडीपी ग्रोथ भारत की हुई इसके अंदर 7.3%। यस, आंसर इज 7.3%। ये हालांकि 7.1% से ज़्यादा है जो पिछले क्वार्टर में हुई थी, लेकिन ये 7.6% से कम है जो कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे और जो लास्ट ईयर थी। और इसमें एक क्वेश्चन और पूछ सकते हैं आपसे, ग्रॉस वैल्यू एडेड ये कितनी हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा 7.1%। दोनों में फर्क है। अगर पूछें ग्रॉस वैल्यू एडेड कितनी, तो आंसर है 7.1%। जीडीपी पूछें तो 7.3%। दोनों में क्या डिफरेंस होता है डिटेल में समझाऊंगा मेरे मंथली रिव्यू के अंदर बैंकिंग अवेयरनेस। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम को स्टार्ट किया है, जिससे जो small ticket micro finance loan है वो आसानी से दिए जा सकें, और ये ऐसा पहला बैंक बना ऐसा करने वाला जिसने अपने प्लेटफॉर्म पर यह सर्विस शुरू की है। इसको बोलते हैं आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम। इसमें आधार कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, जो पैसे का हस्तांतरण कर सकते हैं। ये कौन से बैंक ने सेवा शुरू की? ये बैंक है आरबीएल बैंक। आरबीएल बैंक एक प्राइवेट बैंक है और इसका हेडक्वार्टर है महाराष्ट्र में कोल्हापुर। ये कोल्हापुर वही जगह है जहां पर रेसलर्स, इसे सिटी ऑफ रेसलर भी कहा जाता है। बहुत सारे ऐसे रेसलर हैं, पहलवान हैं जो कोल्हापुर से निकलते हैं। विजया बैंक का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, कर्नाटक का बैंक है। Bank of Karnataka, Syndicate bank, Vijaya bank, ये सब कर्नाटक के बैंक हैं। साउथ इंडियन बैंक ये केरल का बैंक है, इसका हेडक्वार्टर है थ्रिसुर के अंदर। और बंधन बैंक का हेडक्वार्टर है कोलकाता में। चंद्र, ये मिस्टर घोष ने स्टार्ट किया था, चंद्रशेखर घोष, घोष शायद उनका पूरा नाम है। और बंधन बैंक एकमात्र ऐसा भारत का बैंक है आज़ादी के बाद जिसका हेडक्वार्टर भारत के किसी भी पूर्वी राज्य के अंदर है। बाकी किसी भी बैंक का हेडक्वार्टर कोलकाता या किसी भी ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में नहीं है।
भारत ये बंदूक खरीदेगा, इसको बोलते हैं हाविट्जर। और आपको याद है बोफोर्स का स्कैंडल हुआ था जिसमें राजीव गांधी फंस गए थे। बोफोर्स की बंदूकें हमने खरीदी थी स्वीडन से, याद रखिए स्वीडन। बोफोर्स ने हालांकि हमारी कारगिल युद्ध को जिताने में बहुत मदद की थी, लेकिन ओवरऑल ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल था, लगभग सत्तर करोड़ रुपए का स्कैंडल था ये। हालांकि उस उस समय के हिसाब से ये एक काफ़ी बड़ा पैसा था। आज के जो स्कैम होते हैं वो लाखों करोड़ में होते हैं। खैर, हम कौन से देश से one forty five M seven seventy seven ultra light howitzer खरीद रहे हैं और ये हम खरीदेंगे लगभग सात सौ पचास मिलियन डॉलर, आप इसको लगभग छह हज़ार करोड़ रुपए कह सकते हैं। तो ये हम कौन से देश से खरीदेंगे? ये हम खरीद रहे हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, यूएसए से। So this is an important question. इनमें से किस खिलाड़ी की या किस व्यक्ति की आत्मकथा है जिसने Crossword book of the year जिसे अवार्ड मिला है अपनी ऑटोबायोग्राफी कैटेगरी के अंदर, और इससे पहले लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी इसका नाम आया था क्योंकि ये किताब बहुत ज्यादा बिकी थी। तो ये किताब है सचिन तेंदुलकर की ऑटोबायोग्राफी, इसका नाम है playing it my way, playing it my way. Facebook ने स्टार्ट किया है फेसबुक स्टार्ट प्रोग्राम। तो भारत में जो नवीन उद्योग है, नूतन उद्योग, उन्हें क्या बोलते हैं? एंटरप्रेन्योरियल वेंचर या स्टार्टअप बोल सकते हैं, सिंपल वर्ड में स्टार्टअप। स्टार्टअप मतलब कोई नया बिजनेस या एंटरप्रेन्योरियल वेंचर बोल सकते हैं। एंटरप्रेन्योर बोलते हैं किसी नए बिजनेसमैन को। सो फेसबुक एंटरप्रेन्योर्स की जो नए बिजनेसमैन हैं, उद्योगपति हैं, उनकी मदद करना चाहता है। इसके लिए फेसबुक ने स्टार्ट किया है फेसबुक स्टार्ट प्रोग्राम। और याद रखिए, अगर पूछें अमेजॉन ने क्या स्टार्ट किया है तो उसका आंसर है लॉन्च पैड। ये उल्टा करके भी पूछ सकते हैं कि कौन सी कंपनी ने स्टार्ट किया है लॉन्च पैड, तो आंसर है अमेजॉन। ये दोनों ही मदद करना चाहते हैं भारत में नवीन उद्योगों की। इसके लिए फेसबुक चालीस हजार डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है भारत की कौन सी कंपनी के अंदर। ये चारों की चारों फैशन बेस्ड कंपनी है। हालांकि जो फाइंड है ये एक मोबाइल ऐप है जो आपकी शॉपिंग में हेल्प करती है, और इसका आंसर है कुटलूट, कुटलूट। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने स्पाइस डिजिटल, स्पाइस डिजिटल जो मोबाइल फोन और दुनिया भर के जो दूसरे गैजेट्स हैं उनके लिए स्टोर हैं छोटे-छोटे, आपने मॉल्स में अक्सर देखे होंगे, तो स्पाइस डिजिटल के बीस हज़ार से ज़्यादा रिटेल स्टोर हैं जिन पर आप इस बैंक के थ्रू पैसा ट्रांसफर कर पाएंगे। अगेन ये कैशलेस इनिशिएटिव है। तो कौन से बैंक के साथ टाई अप किया है स्पाइस डिजिटल कंपनी ने? ये बैंक है फेडरल बैंक, फेडरल बैंक। अभी अभी भारत के एक राज्य, भारत का राज्य Mahabodhi Lord Buddha college of Namsai ने कौन से देश के साथ कल्चरल एंड एकेडमिक एक्सचेंज यानी पढ़ाई से रिलेटेड और संस्कृति से रिलेटेड आपसी सहयोग के लिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है? तो आप जानते हैं कि जो Mahabodhi Lord Buddha college of Namsai है ये है अरुणाचल प्रदेश में। यानी सवाल इस तरह से भी आ सकता है, अरुणाचल प्रदेश ने कौन से देश के साथ एक टाई अप किया है म्यूचुअल कॉपरेशन के लिए? तो ये देश है Thailand. Very very important question. Thailand और अरुणाचल प्रदेश के बीच हुआ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन।
इनमें से कौन सी कंपनी है जो पचपन हजार टन पर एनम की क्षमता वाला उड़ीसा फेरोक्रोम प्लांट बना रही है, लगा रही है, जिसका कॉस्ट है लगभग, जिसमें लागत लगेगी लगभग 542 करोड़ रुपए की। ये लगाया जाएगा गोपालपुर इंडस्ट्रियल पार्क में, जो है गंजम डिस्ट्रिक्ट। और गंजम डिस्ट्रिक्ट कहाँ है? गंजम डिस्ट्रिक्ट है ओडिशा में। अब इसको ऐसे लिखते हैं ओडिशा। यहाँ पर बीजू जनता दल बीजेडी की सरकार है, जो बीजू पटनायक उनके फाउंडर थे, इनके जो बेटे हैं नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और ये कंपनी है टाटा स्टील, बहुत ज़्यादा नुकसान में चल रही है बहुत सारे टाइम से। टाटा ग्रुप की सौ से ज़्यादा कंपनी है और इनमें से सिर्फ दो कंपनी है जो प्रॉफिट कमा रही है, बाकी सारी कंपनियां नुकसान में है। तो टाटा स्टील ने कोरस खरीदी, उसकी वजह से भी बहुत फर्क पड़ा इनके नुकसान के ऊपर, बहुत ज़्यादा नुकसान बढ़ गया इनका। तो ये सब चीज़ें आपको तथ्य याद रखने हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल ये कौन से राज्य में हुआ? इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल, वैसे तो साइंस सिटी बोलते हैं बेंगलुरु को, क्योंकि यहाँ पे इसरो का हेडक्वार्टर है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। तो बेंगलुरु के कई नाम है, साइंस सिटी बोलते हैं, tech tech city, IT city, कई सारे नाम है इसके। लेकिन इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल यहाँ पर नहीं हुआ, तो आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है। ये सात से ग्यारह तारीख तक खत, हुआ, खत्म हुआ। और हमारे जो साइंस और टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर हैं, यानी विज्ञान और तकनीक के मिनिस्टर, उनका नाम है डॉक्टर हर्षवर्धन। अगर आपको याद हो, डॉक्टर हर्षवर्धन हमारे चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट थे अरविंद केजरीवाल के अगेंस्ट, जब पहली बार इलेक्शन दिल्ली में हुए थे, और उसके बाद इन्हें हेल्थ मिनिस्टर भी बनाया गया था। अब ये है साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर, और ये हुआ नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली। इनमें से कितनी असेंशियल मेडिसिन है, अनिवार्य दवाइयां जो डिस्काउंटेड प्राइस पर दी जाएंगी, दी जा रही हैं इनफैक्ट अमृत स्कीम के अंदर। अमृत क्या है? अमृत है affordable medicine and reliable implant for treatment, इसको बोलते हैं अमृत। तो यहां पे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताता हूं। देखो, अगर अमृत, आपने एक स्कीम का नाम सुना है जन औषधि। औषधि मतलब होता है दवाई, जन औषधि मतलब जो लोगों के लिए डिस्काउंटेड प्राइस पे, कम सब्सिडाइज प्राइस पे दवाइयां दी जाती हैं। दो स्कीम है, दोनों में कंफ्यूज मत होना, और बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं। पहली स्कीम है अमृत। अमृत स्कीम स्टार्ट करी है हेल्थ मिनिस्ट्री ने, हमारा जो सेहत के लिए मंत्रालय है हेल्थ मिनिस्ट्री, जेपी नड्डा हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं। तो हेल्थ मिनिस्ट्री ने स्टार्ट की है अमृत स्कीम। अमृत स्कीम के तहत जो पहला फार्मेसी स्टोर खोला गया था, इसके अंदर यह है कि दवाइयों की दुकान खोली जाती है और दवाइयों की दुकान पे सस्ती दवाइयाँ मिलती हैं, खासकर वो दवाइयाँ जो बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य हैं हमारे लिए, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम यूज़ करते हैं। ऐसी कितनी दवाइयाँ हैं जो अमृत स्टोर पर बेची जा रही हैं, एसेंशियल मेडिसिन, ये दवाइयाँ हैं 540। तो इस सवाल का आंसर है 540। अगर क्वेश्चन आए कि पहला अमृत स्टोर कहाँ पर खुला था, तो पहला अमृत स्टोर खुला था पिछले साल 2015 में एम्स के अंदर खुला था, नई दिल्ली में, All India Institute of Medical Science, New Delhi.
अब मैं बताता हूं जन औषधि क्या है। जन औषधि भी वही है कि जन औषधि मेडिकल स्टोर खुलते हैं और वहां पे सस्ती दवाइयां बेची जाती है। तो फर्क क्या है फिर अमृत स्कीम में और जन औषधि में? जन औषधि हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा नहीं है। जन औषधि को स्टार्ट किया है हमारी जो खाद्य मंत्रालय है, खाद्य मतलब यहाँ पे खाद, खाद्य नहीं, खाद यानी फर्टिलाइजर, तो उस मिनिस्ट्री ने ये जन औषधि स्टार्ट की है। ये हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा नहीं है, ये है department of pharmaceutical, ministry of chemicals and fertiliser, ministry of chemical and fertiliser यानी कि जो खाद और रसायन विभाग मंत्रालय है उसके द्वारा स्टार्ट की गई जन औषधि। और भारत में जन औषधि स्टोर पहला कहां खुला था? ये एम्स में नहीं खुला था, ये खुला था अमृतसर के सरकारी अस्पताल में 2008 में। तो ये कांग्रेस के समय से स्टार्ट हुई थी जन औषधि, लेकिन अमृत बिल्कुल लेटेस्ट है। तो पहला जन औषधि स्टोर खुला था 2008 में अमृतसर में, अमृतसर के सरकारी अस्पताल में, लेकिन पहला अमृत स्टोर खुला था पिछले साल एम्स के अंदर। तो दोनों ही स्कीम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी अभी हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया गया, 10 दिन तक लंबा हॉर्नबिल फेस्टिवल बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछले साल तो खुद हमारे प्रधानमंत्री इसमें शरीक हुए थे। ये फेस्टिवल मनाया जाता है नागालैंड के अंदर, वेरी इंपॉर्टेंट। यहां पर हॉर्न मतलब होता है सींग, तो सींग वाला मुकुट पहनकर इसमें सेलिब्रेट करते हैं लोग। कल्चरल फेस्टिवल है, very very important, Nagaland. Reserve Bank of India ने 500 और 1000 के नोट बंद कर दिए, विमुद्रीकरण कर दिया। तो ये ताकत रिजर्व बैंक को कौन से सेक्शन ने दी? आरबीआई एक्ट के तहत। आरबीआई एक्ट के तहत ये ताकत रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को की वो डीमोनेटाइज कर सकें, कौन से सेक्शन ने प्रोवाइड की? ये प्रोवाइड की सेक्शन 24(1 ऑफ द आरबीआई एक्ट। आज के लिए आपका पहला सवाल, आरबीआई एक्ट सबसे पहली बार कौन से साल में पास हुआ था? बताइए, आरबीआई एक्ट कब पास हुआ था, कब बना था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया? सो ये है आज का पहला सवाल, पता है तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। उस टेक्नोलॉजी का क्या नाम है जिसे हमारा जो transport ministry of road and transport, जिसके हमारे मिनिस्टर हैं कैबिनेट मिनिस्टर नितिन गडकरी, तो इन्होंने एक तकनीक अपनाई है जिससे आप पेमेंट कर सकते हैं अपने क्रेडिट या डेबिट कार्ड से, जो आरएफआईडी टेक्नोलॉजी को यूज करेगी। ये मैं आपको समझा देता हूं ये क्या होता है। आप टोल टैक्स पे जाते हैं तो टोल टैक्स पे बहुत लंबी गाड़ियों की लाइन होती है, इस वजह से बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आपका फालतू में पेट्रोल वेस्ट होता है लाइन में लग के, और आपका टाइम वेस्ट होता है, और इससे यातायात संबंधी जो भी समस्याएं हैं वो उत्पन्न हो सकती हैं। इसलिए एक ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है। इसके अंदर क्या होता है, गाड़ी के ऊपर आपकी जो विंड स्क्रीन है इसके ऊपर लगा देते हैं RFID, radio frequency identification technology, और आपको कुछ नहीं करना, ऊपर लग जाता है ये जो रीडर होता है।
और इसके साथ मॉनिटरिंग कैमरा भी होता है। तो आप जैसे ही टोल टैक्स में गाड़ी को निकालेंगे, ऑटोमेटिक RFID technology से जो आपकी गाड़ी का आगे का शीशा है, विंड स्क्रीन है, उससे ये सिग्नल ले लेगा और आपके क्रेडिट या डेबिट कार्ड में से अपने आप पैसा कट जाएगा। यानी चलती गाड़ी में पैसा कट जाएगा, आपको गाड़ी रोकने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आप यहाँ पे थोड़ी सी स्लो कर लीजिए और ये अपने आप पैसा आपके क्रेडिट या डेबिट किसी भी प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट से कट जाएगा। तो इसको बोलते हैं FASTag. This is an important question, FASTag. तो फास्टैग पूरे भारत में लगाया जा रहा है धीरे धीरे। अभी अभी एक कमेटी है जिसका नाम है intergovernmental committee for the safeguarding of the intangible cultural heritage. यानी कि जैसा मैंने बताया था कि इनटेंजिबल जो सांस्कृतिक धरोहर हैं, उन्होंने इनमें से कौन सी भारत की चीज है जो अपनी रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट के अंदर डाली है। और ये जैसा कि हर बार होता है, यूनेस्को ने किया कल्चरल हेरिटेज। तो अब तक आपने वैसे यूनेस्को के बहुत सारे हेरिटेज सुने होंगे जिन्हें वर्ल्ड हेरिटेज साइट बोलते हैं, जैसे कंचनजंगा नेशनल पार्क है, जैसे रानी की वाव है, जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं, चंडीगढ़ की सरकारी बिल्डिंग है, कैपिटल कॉम्प्लेक्स कहते हैं। लेकिन ये है इंटेंजिबल। तो इसमें जो चीज़ लिस्ट हुई है वो है योगा। तो ये भारत के लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि योगा दुनिया की भारत को देन है, ऐसा वेल एक्सेप्टेड फैक्ट है ये पब्लिक डोमेन में। योगा भारत ने दुनिया को दिया, तो योगा का ये एक पुनर्जन्म इसे देखा जा रहा है क्योंकि यूनेस्को ने इसे अपनी इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में भी डाल दिया है। इनमें से कौन से राज्य ने कंपलसरी कर दिया 10वीं और 12वीं के बच्चों के लिए कि वो एग्जाम में अगर अपीयर होंगे तो आधार कार्ड रखना पड़ेगा। इससे चीटिंग पर रोक लगेगी, इससे जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आसान होगा, जो नकली कागज जमा कर देते थे स्टूडेंट वो नहीं हो पाएगा। आधार कार्ड से लिंक कर दिया है 10वीं और 12वीं के बच्चों के लिए 2017 में जो होने वाले एग्जाम है उनके लिए। तो ये राज्य है हरियाणा, वेरी इंपॉर्टेंट हरियाणा। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने एक डिजिटल ट्रांजैक्शन सर्विस निकाली है, मोबाइल फोन से आप पेमेंट कर सकते हैं, सिम से पे, इसका नाम रखा है सिम से पे। ये एक बहुत ही यूनिक चीज़ है, बहुत ही आधुनिक चीज़ है, बहुत ही अलग चीज़ है। इसमें अगर आपके पास मोबाइल फोन नहीं है, इंटरनेट नहीं है, तो भी आप पेमेंट कर सकते हो कैशलेस। तो ये आ, सर्विस स्टार्ट की है अभी अभी येस बैंक ने। येस बैंक। भेल, भेल ने एक फोर इंटू थर्टी मेगावाट का पुली चिंतला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट लगाया है, इनमें से कौन से राज्य के अंदर? तो ये लगा है गुंटूर के अंदर, और गुंटूर है आंध्र प्रदेश में। वेरी इंपॉर्टेंट, आंध्र प्रदेश में लगाया, लगाया है फोर इंटू थर्टी मेगावाट का पुली चिंतला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। और ये भेल का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आप देख सकते हैं भेल की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, तो यहाँ पे ये इसका ये साफ दिया हुआ है। Indian space research organisation ISRO, जिसका हेडक्वार्टर आप जानते हैं बेंगलुरु में, इसरो ने चांद पर चंद्रयान वन भेजा था। चंद्रयान वन पहले भेजा था इसरो ने। चंद्रयान वन कब भेजा था? चंद्रयान वन भेजा था पहले 2008 के अंदर। और अब चांद पे दोबारा ये भेज रहे हैं चंद्रयान टू। चंद्रयान टू कौन से साल में भेजेंगे? इसरो ने ये अनाउंस किया है कि ये चंद्रयान टू मिशन अपना रखेगा 2018 में। तो याद रखना आसान है, 2008 2018, 10 साल का गैप है, आप ऐसे याद रख सकते हैं। मक्काल पवालार इंकुलाब, इनका निधन हो गया। ये बहुत मशहूर व्यक्ति थे। कौन से फील्ड से थे? कौन से फील्ड से थे? तो ये लेखक थे, कविताएं लिखते थे और साथ में एक्टिविस्ट भी थे, सामाजिक कार्यकर्ता थे। सो इनका निधन हो गया चेन्नई के अंदर। सो ये तमिल लिटरेचर, तमिल भाषा में किताब अपनी कविताएं लिखते थे। ये पूछ सकते हैं कौन सी भाषा में लिखते थे, तो आंसर है तमिल। भारत का कौन सा एयरपोर्ट है जो भारत के अंदर सबसे ज्यादा कनेक्टेड एयरपोर्ट है? सबसे ज्यादा कनेक्टेड एयरपोर्ट है और दुनिया के अंदर बाईसवें नंबर पे आता है कनेक्टिविटी के अंदर। ये रिपोर्ट दी है air travel intelligence company OAG ने। ये एयरपोर्ट है भारत का सबसे बड़ा airport, Indira Gandhi international airport, New Delhi. इनमें से इनमें से कौन सी जगह पर हमारे जो रेलवे मंत्री हैं, जो सुरेश प्रभु, उन्होंने आधारशिला रखी, नींव रखी रोलिंग स्टॉक कंपोनेंट फैक्ट्री की, जो 300 करोड़ रुपए की लागत से बनाई जाएगी। 300 करोड़ रुपए की लागत से बनाई जाएगी रोलिंग स्टॉक कंपोनेंट फैक्ट्री। कहां पर इसकी नींव, आधारशिला रखी गई? यह बनाई जाएगी लोट परशुराम एरिया में, जो है चिपलून, रत्नागिरी में। और रत्नागिरी कहां पर है? रत्नागिरी है महाराष्ट्र में। साउथ अफ्रीका ने एक मल्टी ईयर ट्रायल लॉन्च किया है किस इनक्यूरेबल डिजीज। इनक्यूरेबल डिजीज मतलब होता है वो डिजीज जिसका कोई भी इलाज नहीं है, यानी उसका एक बार आपको वो बीमारी हो जाए तो उसका कोई इलाज नहीं है, उसको जड़ से खत्म नहीं किया जा सकता। ऐसी कौन सी बीमारी है? वैसे ये चारों बीमारियां ऐसी हैं जो लाइलाज हैं, जिनका कोई इलाज नहीं है, जिनका कोई क्योर नहीं है। तो इनमें से किस बीमारी को खत्म करने के लिए दक्षिण अफ्रीका में ट्रायल हो रहा है? सात साल के बाद ये ट्रायल हो रहा है इस डिजीज के लिए। ये डिजीज है एड्स। डायबिटीज दो तरह का होता है, diabetes one, diabetes two, type one, type two. Type one में हमारे जो जो बीटा सेल ऑफ पेनक्रियाज हैं वो सफिशिएंट इंसुलिन नहीं बनाते, बहुत सारे फैक्टर हैं, ऑटो इम्यून, जेनेटिक एटसेट्रा। टू में इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है या इंसुलिन किसी वजह से काम नहीं करता। डेंगू एडीस नाम का एक मच्छर होता है, उसको वैसे वायरस से होता है, लेकिन ये वायरस एडीस नाम का मच्छर लेकर उड़ता है। और एस्थमा तो आप जानते ही हैं, ये एक हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन होता है। इनका कोई इलाज नहीं है चारों का। डेंगू का भी कोई इलाज नहीं है, सपोर्टिव ट्रीटमेंट होता है, प्लेटलेट्स वगैरह चढ़ा सकते हो। डायबिटीज तो सिर्फ कंट्रोल कर सकते हैं, क्योर नहीं है। एस्थमा का भी कोई क्योर नहीं है, स्टेरॉइड्स और एड्रेनलिन बहुत सारी चीज़ें स्टेटस एस्थमेटिकस वगैरह में दे सकते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा सिटी है जो इंस्टाग्राम पर सबसे ज़्यादा लोगों ने उसकी फोटो डाली, यानी उसे सबसे ज़्यादा जियो टैग किया गया इंस्टाग्राम के ऊपर 2016 में? कौन सा शहर है ये? ये है New York, United States of America में है न्यूयॉर्क।
रुचि सोया इंडस्ट्री, ये एडिबल ऑयल ये बनाती है कंपनी। इसने इनमें से कौन से बैंक के साथ मिलकर एक योजना शुरू की है फार्मर्स की मदद करने के लिए, जिसका नाम है किसान कल्याण आयोजन। किसान कल्याण आयोजन नाम की योजना शुरू करी है तेल बेचने वाली कंपनी रुचि सोया इंडस्ट्रीज ने। लेकिन कौन से बैंक के साथ मिलकर ये स्टार्ट की है? ये बैंक है State Bank of India, SBI. Yes, SBI. इनमें से किस व्यक्ति ने गैम गैम्बिया का राष्ट्रपति चुनाव जीत लिया? और यह बहुत बड़ा उलटफेर हुआ है क्योंकि जिस व्यक्ति को हराया है वो 22 साल से राष्ट्रपति था इस देश का, उसका नाम है याह्या जेमे। इसको किसने हराया? तो इसको हराया एडामा बरो ने। एडामा बरो ने यह उलटफेर करा, 22 साल के बाद खत्म करा रूल याह्या जमे का गैम्बिया में। इनमें से किसे हमारा जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है उसका एनएसई का इंटरिम सीईओ बनाया गया है? इंटरिम मतलब कुछ समय के लिए, इतने कोई परमानेंट ऑप्शन नहीं आता, क्योंकि चित्रा रामकृष्ण ये एमडी और सीईओ थे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के, इन्होंने रिजाइन कर दिया, तो उसके बाद अब ये पोस्ट ली है जे रविचंद्रन ने। एनएसई हमारा सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है, लेकिन बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हमारा सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हमारा ही नहीं, एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। लेकिन अगर वैल्यू की बात करें तो एनएसई ज़्यादा है। एनएसई के पास आज के टाइम में वैल्यू ज़्यादा है क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां एनएसई पर लिस्टेड है, बीएसई पर भी बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां लिस्टेड है, और कुछ कंपनियां ऐसी हैं जो दोनों पे लिस्टेड है, जैसे इन्फोसिस है, तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है। इनमें से आ, हम हमने भारत ने कौन से देश के साथ चार एग्रीमेंट साइन किए हैं? एक किया है साइबर सिक्योरिटी में, दूसरा वीज़ा रिलैक्सेशन में, तीसरा इन्वेस्टमेंट में, और चौथा हमारे बंदरगाहों को मैनेज करने में यानी पोर्ट मैनेजमेंट में। ये कौन से देश के साथ हमने चार एग्रीमेंट साइन किए हैं? ये साइन किए इस देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो भारत आए थे, इनका नाम है शेख अब्दुल्ला बिन नसर बिन खलीफा अल थानी। तो ये एक ही व्यक्ति का नाम है, ये आपको याद नहीं रखना है, लेकिन आपको नाम याद रखना है। ये हमने साइन किया कतर के प्रधानमंत्री के साथ, तो आंसर है कतार या कतर, इसकी राजधानी है दोहा। अगर आपको याद हो कतार में अगला वर्ल्ड कप होगा, फुटबॉल वर्ल्ड कप की मैं बात कर रहा हूं, रशिया के बाद अगला होगा कतार में। रशिया में होगा 2018 में, लेकिन 2022 में होगा कतार में। इनमें से जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं, प्रेसिडेंट नहीं बने हैं अभी, याद रखिए 20 जनवरी को ओबामा रिटायर होंगे, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप बनेंगे राष्ट्रपति, इतने वो हैं प्रेसिडेंट इलेक्ट। तो बीच में ट्रांजिशन ऑफ पावर होगा, ये ओबामा से उनकी जो पोस्ट है वो छीन लेंगे, छीन चुके। तो इन्होंने अपना सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस किसे बनाया है? इनकी जो डोनाल्ड ट्रंप की जो जितनी भी नॉमिनेशन है सारी बहुत ही कंट्रोवर्शियल हैं, बहुत अनप्रूवन बिलियनियर्स हैं जिनको ये बना रहे हैं। खैर, इनमें से जिस व्यक्ति को इन्होंने बनाया है उनका नाम है James Mattis. Yes, James Mattis को बनाया है सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस।
जो हमारा पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, जिसका काम है प्रदूषण को कम करना, उसने real time and manual pollution monitoring station बनाए हैं चार राज्यों में। तो ये इनमें से कौन सा राज्य है या केंद्र शासित प्रदेश उनमें से नहीं है? तो ये कोर्ट के ऑर्डर के बाद किया इन्होंने इन्होंने कोर्ट का ऑर्डर था कि ये लगाए जाएं क्योंकि ये पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। तो ये किया गया है चार जगह पर। एक ये किया गया है दिल्ली में, तो दिल्ली तो है, हरियाणा भी है, उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश ऑप्शन में नहीं है, तो एक उत्तर प्रदेश और एक राजस्थान है, यानी जो नहीं है तो आंसर हो गया Punjab. Formula one racing driver कौन से हैं जिन्होंने अपना संन्यास ले लिया अभी अभी, सबको चौंका दिया, अभी अभी पहली बार बने ड्राइवर चैंपियन, यानी कि बेताज बादशाह फार्मूला वन की दुनिया के। हालांकि इन्होंने सबसे ज्यादा रेस नहीं जीती, सबसे ज्यादा रेस जीती लुइस हैमिल्टन ने, लेकिन ये कंसिस्टेंट थे तो ये जीत गए। जर्मनी के मर्सिडीज चलाने वाले ड्राइवर निको रॉसबर्ग चैंपियन बनते ही, जैसे ही ये फार्मूला वन चैंपियन बने, ड्राइवर चैंपियनशिप इन्होंने जीती, उसके बाद तुरंत ये रिटायर हो गए। तो आंसर है निको रॉसबर्ग। इनमें से कौन सा एथलीट है जिसने 2016 IAAF male athlete of the year यानी साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का अवार्ड जीता मेल कैटेगरी में छठी बार? तो ये जमैका के धावक हैं, पूरी दुनिया इन्होंने जीत ली। 9 गोल्ड मेडल ओलंपिक्स में, 100 मीटर में, 200 मीटर में और 100 इंटू फोर रिले में। इनका नाम है उसैन बोल्ट। इनमें से कौन सा भारत का शहर है जहां पे हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस हुई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस बहुत इंपॉर्टेंट है और इसलिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार टेररिज्म, जो अमृतसर डिक्लेरेशन जिसको बोलते हैं, वहां पर टेररिज्म मेन मुद्दा था। तो आंसर है अमृतसर। अमृतसर में हुई हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस। भारत ने अपना पैंतालीसवां नेवी डे मनाया। किस दिन मनाया जाता है नेवी डे? भाई यानी भारत की जो जल सेना है तो उसके लिए जो दिवस है वो कब मनाया जाता है? और आपको याद हो जो 1971 का युद्ध हुआ था भारत पाकिस्तान का, बांग्लादेश को हमने लिबरेट किया था, बांग्लादेश लिबरेशन वॉर, उसमें हमारी नेवी ने जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया था, पूरा कराची तबाह कर दिया था, कराची हार्बर पूरा तबाह कर दिया था। तो नेवी डे मनाया जाता है उनकी जो, जो ब्रेवरी है उसको सेलिब्रेट करने के लिए, और ये मनाया जाता है हर साल 4 दिसंबर को। वर्ल्ड आयुर्वेद कांग्रेस अभी अभी कोलकाता में हुई। ये अपने आप में क्वेश्चन है कि वर्ल्ड आयुर्वेद कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई, तो ये हुई कोलकाता में। अब आपको बताना है इस बार इसका थीम क्या था। इसके लिए एक सेपरेट मिनिस्ट्री भी है आयुष, जो भारत की 5 ट्रेडिशनल जो मेडिसिन है उनको कंबाइन करती है, आयुर्वेद, योग, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी। इसके लिए बनाई है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष। तो इस बार इसका थीम था strengthening the Ayurveda ecosystem. Strengthening the Ayurveda ecosystem is the answer. इनमें से किस शहर में त्रिपिटक सूत्रपात महोत्सव मनाया गया? 10 दिन तक लंबा ये महोत्सव था और इस दिन भगवान बुद्ध की पूजा होती है, स्पेशल पूजा होती है भगवान बुद्ध की। तो बुद्ध की बात आई तो एक ही शहर दिमाग में आता है और वो है बोध गया, बिहार में बोध गया।
बिहार में तीन गांव हैं जो कैशलेस जिन्हें बना दिया गया है। ये गांव हैं पटना में, तीनों के तीनों गांव पटना जिले में हैं। पहला है बिंड टोली ऑफ कुर्जी, दूसरा है बस्ती ऑफ मनेर और तीसरा है पटसा गांव बिहता में। कौन से बैंक ने इन्हें कैशलेस बनाया है? जो अकोडारा वगैरह जो गांव है उन्हें कैशलेस बनाया आईसीआईसीआई ने, और आईसीआईसीआई ने यह भी कहा है कि वो सौ गांव और कैशलेस बना रहा है। ये लेकिन जो गांव है पटना के, ये कैशलेस बना रहा है बैंक ऑफ बड़ौदा। इनमें से कौन सा शहर है, कौन सा जिला है असम का जो अपने चाय के बागानों में जो मजदूर हैं उन्हें जो मेहनताना है, जो दिहाड़ी है, वो बैंक अकाउंट के जरिए दे रहा है, यानी कैशलेस। असम सरकार ने निर्देश दिए हैं कि पंद्रह दिसंबर से पहले पहले सबकी पेमेंट हो जानी चाहिए और वो भी कैशलेस। तो ये है हेलाकंडी, हेलाकंडी। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने एक मोबाइल वॉलेट निकाला है, डिजिटल वॉलेट, जिसका नाम है सिप्पी वॉलेट। मोबाइल वॉलेट का ज़माना है, बहुत सारे हैं, सिट्रस है, ऑक्सीजन है, मोबीक्विक है, पेटीएम है, बहुत सारे हैं, तो सारे आपको याद रखने हैं। एम पैसा है, बहुत सारे हैं, सोलह हैं कम से कम जो मेन है, जो एग्जाम में आते हैं। सोलह के सोलह के नाम आपको याद रखने हैं। ये सब मैं अपने बैंकिंग अवेयरनेस वीडियो में कवर करूंगा। खैर, इनमें से कौन सा बैंक है जिसने अपना मोबाइल वॉलेट ऐप निकाला है जिसका नाम है सिप्पी वॉलेट? सिप्पी वॉलेट को निकाला है डीसीबी बैंक ने, डीसीबी बैंक। इनमें से कौन सा देश है जिसने हमारा कुंडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाने में मदद की? कुंडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है तमिलनाडु में, ये कौन से देश की मदद से बना? ये एक आसान सवाल है, मैं समझता हूं। ये बना रशिया की मदद से। और ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि अभी ये न्यूज में आया था, क्योंकि जो जनरल फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है वो साइन किया है भारत ने और रशिया ने। इनमें से कौन सा बच्चा है भारत का, टीनेजर है, जिसने जिसको चिल्ड्रंस पीस प्राइज मिला है, अंतर्राष्ट्रीय चिल्ड्रंस शांति पुरस्कार मिला है अपने जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए शानदार इसने काम किया है इसके लिए। तो इस बच्चे का नाम है कहकाशुन बासु, कहकाशुन बासु। इनमें से कौन सा भारत का शहर है जिसे 2016 का सबसे अच्छा शहर का अवार्ड मिला है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, यानी कि जो कचरा होता है उसको अच्छे से मैनेज करता है ये शहर, इसके लिए इसे ये पुरस्कार मिला। ये बेस्ट सिटी ऑफ 2016 अवार्ड इसे मिला है। और ये अकेला ऐसा भारत का शहर है जो इस बेस्ट सिटीज़ की लिस्ट में है। इसमें और भी बहुत सारे शहर हैं, लेकिन भारत का एकमात्र शहर है। तो टोटल इसमें ग्यारह शहर हैं कोलकाता के अलावा भी। तो आंसर है कोलकाता, और और भी बहुत सारे इसके अंदर शहर हैं। हालांकि भारत का सबसे क्लीनेस्ट जो रैंकिंग्स में आता है वो मैसूर आता है। इनमें से कौन सी फिल्म है जिसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है New York film critic circle द्वारा? ये फिल्म, इसमें एमा स्टोन ने शानदार अभिनय किया है और साथ में है रियान गॉसलिंग। तो ये फिल्म है लाला लैंड, रोमांटिक कहानी है लाला लैंड। इनमें से कौन सी भारतीय महिला है जिन्हें मिस सुपर नेशनल 2016 का अवार्ड मिला है और ये दूसरी सिर्फ भारतीय बनी जिन्हें जिन्होंने ये अवार्ड जीता? तो ये पहले आशा भट्ट ने जीता था, ये पहली इंडियन फीमेल थी जिन्होंने जीता था ये पुरस्कार 2014 में, और अब जीता है श्रीनिधि शेट्टी ने।
इनमें से कौन सी मोबाइल ऐप है जो हमारे ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर हैं जिनका नाम है जुअल ओरम, उन्होंने लॉन्च किया इस मोबाइल ऐप को, और ये मोबाइल ऐप जो ब्रेस्ट फीडिंग होती है उसे प्रमोट करेगी, यानी कि जो माएँ अपने बच्चों को दूध पिलाती है उसको प्रमोट करेगी। आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताता हूँ, ये बायो में भी आपकी हेल्प करेंगी। बच्चा, बहुत ऐसे बच्चे हैं जो पैदा होते ही मर जाते हैं। कोई कई रिपोर्ट कहती हैं एक तिहाई बच्चे ऐसे हैं जो पैदा होते ही मर जाते हैं, कई कहती हैं वन फोर्थ। खैर फिफ्टी परसेंट बच्चे हम मरने से रोक सकते हैं अगर उनको पैदा होते ही ब्रेस्ट फीड यानी माँ का दूध दे दिया जाए। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, यानी माँ का दूध बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें बहुत सारी ऐसी एंटीबॉडीज़ होती हैं, जैसे माँ का दूध जो इनिशियली निकलता है वो थोड़ा सा येलोइश होता है, उसे कोलोस्ट्रम कहते हैं। इसमें आई जी ए एंटीबॉडी भी होती है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है बच्चे के लिए। इसमें कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं जो किसी दूध में दुनिया की नहीं मिलती, और breast feeding is very important. छः महीने के लिए तो बच्चे को माँ का दूध बिल्कुल ज़रूरी है। तो ये मोबाइल ऐप हेल्प करेगी, सारी इन्फॉर्मेशन देगी इस बारे में। इसका नाम रखा गया है स्तनपान सुरक्षा, स्तनपान यानी ब्रेस्ट फीडिंग सुरक्षा। इनमें से कौन सी टीम ने women's Asia cup T twenty title जीता जो कि बैंकॉक में हुआ? ये क्रिकेट की बात हो रही है, टी ट्वेंटी। इसमें भारत की बहुत सारी खिलाड़ी हैं, जैसे मिथाली राज जिन्हें वुमेन का सचिन तेंदुलकर कहते हैं, और झूलन गोस्वामी हैं जो बॉलिंग बहुत अच्छी करती हैं, एकता बिष्ट हैं, प्रीति बोस हैं, इन सब ने शानदार प्रदर्शन किया तो ये जीता भारत ने। क्वेश्चन ऐसे नहीं आएगा, इतना आसान नहीं आएगा। क्वेश्चन ऐसे आएगा कि प्रीति बोस कौन सा खेल खेलती हैं और आप फंस जाएंगे। तो प्रीति बोस, झूलन गोस्वामी, एकता बिष्ट, मिथाली राज, ये सब क्रिकेट खेलती हैं। भाई महावीर, इनका निधन हो गया, इनका संबंध कौन से फील्ड से था? भाई महावीर, भाई महावीर मध्य प्रदेश के पूर्व गवर्नर थे, तो आंसर है पॉलिटी। आरएसएस के प्रचारक भी थे। बेकल उतशी का भी निधन हो गया, इनका संबंध कौन से फील्ड से था? तो ये एक मशहूर कवि थे और कांग्रेस के राज्यसभा एमपी भी थे। सो आंसर है पॉलिटी। सैमी ली, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट थे, दो बार, एक बार भी नहीं, दो बार। आ, तो ये डाइविंग करते थे, जो ऊपर से खड़े होके हम तरण ताल में कूदते हैं उसको बोलते हैं डाइविंग। सो सैमी ली का संबंध था स्पोर्ट्स से। सैमी ली ये दो बार अमेरिका के थे, दो बार गोल्ड मेडलिस्ट ये ओलंपिक्स में थे। 2016 वर्ल्ड सॉइल डे, अंतर्राष्ट्रीय मिट्टी दिवस किस दिन आ, मनाया गया और इसका थीम क्या था? तो थीम भी पूछ सकते हैं, वैसे सॉइल डे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन डेट पूछ सकते हैं। तो डेट है पाँच दिसंबर। पाँच दिसंबर को फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जिसकी, जिसका हेडक्वार्टर रोम में, इटली के शहर में, उसमें उन्होंने ये मनाया। इसका थीम था soils and pulses a symbiosis for life, यानी मिट्टी और दालें, इनका एक आपस में एक सिनर्जी है दोनों के बीच में, तो उसको बोलते हैं soils and pulses symbiosis. Symbiosis मतलब दोनों को फायदा होता है, उसको बोलते हैं सिम्बायोसिस।
मटियो रेंजी कौन से देश के ये प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने रिजाइन कर दिया क्योंकि इनकी भारी हार हुई? हार क्यों हुई? इस देश का संविधान बदलना चाहते थे, बदल नहीं पाए, तो इनको रेफरेंडम हुआ, पोल हुआ, उसमें इनकी इनकी बहुत बुरी तरह से हार हुई। नाम है मैटियो रेंजी, ये इटली के प्रधानमंत्री थे, इन्होंने रिजाइन कर दिया। ऑस्ट्रिया के प्रेसिडेंट कौन नियुक्त हुए हैं? ऑस्ट्रिया छोटा सा देश है, ऑस्ट्रेलिया नहीं है, याद रखिए, मैं बात कर रहा हूं ऑस्ट्रिया की, यूरोपियन कंट्री है, छोटा सा देश है ऑस्ट्रिया। एक वक्त बहुत ताकतवर था, वर्ल्ड वॉर वन के वक्त ऑस्ट्रिया बहुत ताकतवर था। तो इस बार जो प्रेसिडेंट अभी थे वो थे नॉर्बर्ट हॉफर, इनको हरा दिया लेकिन, और जीत गए Alexander van der Bellen. So answer है बी, अलेक्जेंडर वेंडर बेलन। कौन से हिंदी कवि हैं जिन्हें गंगाधर नेशनल अवार्ड मिला है अपने हिंदी में योगदान के लिए 2015 के लिए? इनका नाम है लीलाधर जगुरी। लीलाधर जगुरी। इनमें से कौन सा देश है जिसके साथ भारत ने होम सेक्रेटरी लेवल टॉक शुरू किए नई दिल्ली के अंदर? होम सेक्रेटरी लेवल टॉक। अब ये क्वेश्चन होम सेक्रेटरी पे तो आपको ये भी पता होना चाहिए हमारा होम सेक्रेटरी कौन है। हमारे होम सेक्रेटरी हैं Rajiv Mehrishi. Rajiv Mehrishi home secretary level talk हुए भारत और बांग्लादेश के बीच में। Time magazine person of the year किसे डिक्लेयर किया गया? अब इसमें एक चीज याद रखिए, कुछ लोग सोचते हैं नरेंद्र मोदी, नहीं जी नरेंद्र मोदी नहीं थे। हाँ, नरेंद्र मोदी ने रीडर्स पोल जीता। देखिए इस, इसमें फर्क क्या है? फर्क ये है, वोटिंग होती है पहले। अब भारत की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है तो ऑफकोर्स भारत अगर वोट करना स्टार्ट कर दे तो भारत ही जीतेगा, भारत का ही पर्सन हर बार बनेगा Time magazine person of the year. इसीलिए वोटिंग का एक परसेंटेज होता है सिर्फ, बाकी फिर कमेटी डिसाइड करती है। तो रीडर पोल तो हमने ही जीता, नरेंद्र मोदी ने जीता। नरेंद्र मोदी के समर्थक बहुत हैं भारत में, तो इसीलिए नरेंद्र मोदी ने जीता रीडर पोल। लेकिन टाइम मैगजीन ने वो कंसिडर नहीं किया और जितवाया डोनाल्ड ट्रंप को, रिपब्लिकन पार्टी के डोनाल्ड ट्रंप। फीमेल एथलीट कौन सी है जिन्होंने 2016 का IAAF athlete of the year award जीता? मेंस में किसने जीता था? मेंस में जीता था उसैन बोल्ट ने। अब सेम अवार्ड फीमेल में किसने जीता? और इन्होंने इस बार तबाही मचा दी ओलंपिक्स के अंदर। इथोपिया की हैं ये, ये खिलाड़ी इथोपिया की हैं और 10,000 मीटर में गोल्ड मेडल जीता। ना सिर्फ गोल्ड मेडल जीता बल्कि वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना दिया। इनका नाम है अलमाज अय्याना, वेरी इंपॉर्टेंट। और बाकी खिलाड़ी भी इंपॉर्टेंट है। वैसे नादिया कोमानेकी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अकेली खिलाड़ी है रशियन जिम्नास्ट जिन्हें 10 बाय 10 स्कोर मिला था। सिमोन बिल्स ने तो इस बार कमाल कर दिया, बहुत सारे गोल्ड मेडल जीते। सिमोन बिल्स यूएसए की हैं जिम्नास्ट। तो भाग दो बहुत जल्दी लेके आऊंगा पहले हफ्ते का, और दूसरा हफ्ता भी बहुत पहले ही खत्म हो चुका है, उसके भी मैं लेकर आऊंगा, थोड़ा सा इंतजार रखिए। बेस्ट क्वालिटी current affairs अगर आपको चाहिए, थोड़ी सी प्रतीक्षा आपको करनी होगी। आ, मुझे आ, देर से ये वीडियो लाने के लिए आप तक खेद है, तो चलिए ओके बाय।